हेलो गाइस, मेरा नाम है शुभम, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। फाइनली यहाँ पे Redmi Note 10 के लिए एक नया अपडेट रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है। MIUI 12.0.4.0 इसका वर्जन है। स्टेबल अपडेट है, 299 MB का इसका साइज है। किसी किसी में 300 MB का भी अपडेट आ रहा है, किसी में दो सौ निन्यानवे का आ रहा है, ठीक है। और एक इंडिया का स्टेबल अपडेट है और धीरे धीरे करके Xiaomi इसको रोल आउट कर रहा है। तो इस अपडेट में क्या कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है, क्या कुछ फीचर देखने को मिलता है, वो सब कुछ मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ कि इस 12.0.4.0 update करने के बाद आपको क्या कुछ देखने को मिलता है। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच करते रहिएगा। और चैनल पे नहीं है, पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसके लिए miui 12.5 का भी अपडेट बहुत जल्दी आने वाला है, उसकी भी सारी इन्फॉर्मेशन यहीं पे मिलेगी और जैसे ही आएगी सारे फीचर्स भी आपको पता लग जाएंगे। और आज अपडेट आया, अपडेट में तो लाइक तो बनता ही है, 200 लाइक करता हूँ, उम्मीद करते हैं आप इसे फटाफट से कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए इसमें बताता हूँ इस अपडेट में आपको क्या कुछ देखने को मिलता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अबाउट फोन का वर्जन दिखा देता हूँ। Redmi Note 10 device MIUI 12.0.4.0 आपको वर्जन देखने को मिलता है। एंड्रॉइड 11 पे ही बेस देखने को मिलता है। और यहाँ पे एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच पे आप ध्यान देंगे तो आपको मई का देखने को मिलता है। जैसे काफ़ी सारे डिवाइसों में रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है, लेकिन प्रो में अभी अप्रैल का देखने को मिलता है और Redmi Note 10 में आपको मई का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल चुका है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच का यहाँ पे अपडेट देखने को मिल जाता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको चेंज देखने को मिलेगा इसके कैमरा एप्लीकेशन के अंदर। जैसे कि मैं कैमरा एप्लीकेशन के अंदर जाता हूँ तो फर्स्ट ऑफ ऑल चेंज या फीचर आपको यहीं देखने को मिलेगा। मैं यहाँ पे कोई भी फोटो क्लिक कर लेता हूँ, आपका डिवाइस वाटरमार्क या आपका मतलब टाइम ऑन होना चाहिए, जिस टाइम पे खींचा गया है फोटो क्लिक की गई वो आपका ऑन होगा तो यहाँ पे एडिट में जाने के बाद वो शो करेगा। अगर वाटरमार्क आपने ऑन कर रखा होगा तो यहाँ पे वाटरमार्क शो करेगा और यहाँ पे टाइम शो कर रखा है तो टाइम कर रखा। अब ये फीचर तो पहले ही था, लेकिन आप इसको आप ड्रैग कर सकते हैं गैलरी के अंदर देखते हैं एडिट पे जाके इस टाइम स्टैम्प को देखते हैं कहीं पे भी ड्रैग कर सकते हो। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से देखते हैं कहीं भी इसे ड्रैग कर सकते हैं कोई भी पोजीशन। अगर आपने वाटरमार्क ऑन कर रखा है ना डिवाइस का, किससे शूट किया हुआ है, कोई मर्जी डिवाइस हो सकता है, Redmi Note 10 ही होगा, तो उसके अंदर आप कहीं पे भी ड्रैग कर सकते हैं, कोई भी पोजीशन उसकी लगा सकते हैं। तो ये फीचर आपको देखने को मिलता है। रिमूव वाटरमार्क तो ऑलरेडी पहले ही था, ठीक है, तो यहाँ से रिमूव करना चाहते हैं तो रिमूव भी कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट कई बार वो ऑन होता है, या ठीक है, तो आप उसे रिमूव भी कर सकते हैं वाटरमार्क को। अब ये कुछ आप सैंपल्स देख सकते हैं MIUI 12.0.4.0 update के बाद हमने सारी फोटो क्लिक की है, तो आप देख लेना इस पर किस प्रकार की आपको कैमरा क्वालिटी देखने को मिलती है। उसके बाद और भी कुछ मैं फीचर बताता हूँ। तो सबसे पहले कुछ कैमरा सैंपल्स और थोड़ी इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग देख लीजिए आफ्टर अपडेट के बाद की।
नेक्स्ट इन चेंजेस के एंड फीचर की बात करूँ तो मान लीजिए सिक्योरिटी एप्लीकेशन आपको दिखाता हूँ तो इसके अंदर हमें वॉइस चेंजर का फीचर अभी भी नहीं देखने को मिलता। ये आपको बता दूँ, काफ़ी लोग पूछेंगे कि इसमें वॉइस चेंजर का फीचर आया है कि नहीं आया, और गेम टर्बो में थोड़ा बहुत इंप्लीमेंट किया गया है कि नहीं किया, वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। मान लीजिए मैं कोई भी गेम प्ले कर देता हूँ या हील क्लाइम ही कर देता हूँ और उसका थोड़ा साउंड कम कर देता हूँ यार, ठीक है। साउंड कम करने के बाद नहीं, चालू नहीं करना, बल्कि इसकी सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ इसमें कुछ फीचर ऐड हुआ है कि नहीं हुआ। एडवांस सेटिंग में जाएंगे या पबजी के अंदर जाएंगे तो सेम टू सेम वैसा ही देखने को मिलता है, कोई भी यहाँ पे आपको चेंजेस नहीं देखने को मिलता। जैसे कि Redmi Note 10 Pro के अंदर एक एक्स्ट्रा मोड देखने को मिलता है, ऊपर से प्रो मोड, क्लासिक मोड वाला, वो फीचर इसके अंदर अभी ऐड नहीं हुआ। वॉइस चेंजर तो है ही नहीं, लेकिन अब ये भी फीचर इसमें इसमें नहीं देखने को मिलता। फीचर की बात करूँ तो इसके अंदर फाइनली अब ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर आ चुका है, लेकिन अनाउंसमेंट जरूर करता है। देखते हैं, इसके अंदर जाता हूँ और यहाँ पे मैं जाता हूँ थ्री डॉट पे। थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे मैं करता हूँ सेटिंग पे क्लिक। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर आ चुका है। ये फीचर आपको ना देखने को मिले ना तो मेरा एक वीडियो बनाई हुई है किस प्रकार से इस कॉल रिकॉर्डिंग के फीचर को अनेबल कर सकते हैं, तो वो वीडियो आप चेक कर करके इसको अनेबल कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस अपडेट में मेरे को लगता आ चुका है, ठीक है। अगर ना आए तो बता रहा हूँ, तो वो वीडियो देख लेना आप, बस स्टेप बाई ऑफिशियल मेथड है उससे आप अनेबल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर आ चुका है। यहाँ पे आपको करना है नंबर नोट मैच, इसको ऑन कर देंगे तो इसके अंदर ऑलवेज रिकॉर्ड पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपके फ़ोन के अंदर नंबर सेव नहीं है उसकी कॉल रिकॉर्ड करेगा, और जो आप में कॉन्टैक्ट सेव है उनकी कॉल रिकॉर्डिंग कराने के लिए आपको सिलेक्ट नंबर पर करना पड़ेगा और यहाँ पे क्रिएट करेंगे और जितने भी आपके कॉन्टैक्ट सेव है उस पर आपको टिक करना पड़ेगा सभी पे। उसके बाद आपके फ़ोन की कॉल रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग, ठीक है। अगर ये फीचर आपको देखने को मिल चुका तो ठीक है, नहीं देखने को मिला तो वैसे मिल चुका होगा, नहीं देखने को मिला तो कैसे इनेबल करते हैं उसकी वीडियो मैंने बनाया हुआ है। तो फाइनली ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग आ चुकी है, लेकिन इस सामने वाले को जरूर बता देगा कि ये आपकी कॉल रिकॉर्ड की जा रही है, तो इस बात का आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। तो फिलहाल के लिए ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग आ चुकी है, तो आप कॉल करेंगे तो आपको क्लिक करने की जरूरत नहीं है कि हमें को हमेशा याद रखना पड़ेगा क्लिक करने के लिए रिकॉर्डिंग के लिए। तो ये आपको इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिलता है। नेक्स्ट चेंज की बात करूँ तो यहाँ पे नोट्स एप्लीकेशन को थोड़ा ऑप्टिमाइज कर दिया गया, थोड़ा स्मूथ कर दिया गया और इसको ठीक है। और क्योंकि नोट्स के अंदर जो ये लेयर था ना इसको थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंज देखने को मिलता और यहाँ पे कुछ नहीं देखने को मिलता। क्योंकि नोट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक शॉर्टकट आ जाएगा, ठीक है। और वो यहाँ पे इसको भी ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट लेंगे तो ये सेव कर लेगा, इसका एक अलग फोल्डर बना देगा आपको नोटिफिकेशन में, वो देखते हैं यहाँ पे सेव्ड आ चुका है, आपको बता रहा है कि हमने इसमें ऐड कर लिया, एक अलग सा फोल्डर बना देगा। फिलहाल के मैं नोट्स में आपको पूरा करके दिखाता हूँ, लेकिन उसमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट मैंने सेव किए हैं जो कि आपको दिखा नहीं सकता। तो ठीक है, ये एक अलग सा एक नोट्स बना देगा, इसमें कोई भी क्लिक करेंगे या कॉपी पेस्ट करेंगे कोई भी चीज़ तो ये ऑटोमेटिक सेव करता रहेगा, ठीक है। और इसके अंदर एक इशू मुझे ये देखने को मिला कि ये देखते हैं कई बार ये फ़ोन हीट होता है ना तो स्क्रीनशॉट कई बार इसका वर्क नहीं करता टच के अंदर।
ये तो कभी कभी करता है और गर्म होने के बाद कभी कभी करता ही नहीं, ये आपको बहुत ध्यान रखना है। तो अभी तक हो गया, लेकिन काफ़ी गर्म होने के बाद इसमें स्क्रीनशॉट कई कई बार वर्क नहीं करता, तो इसका बात का आपको थोड़ा ध्यान रखिएगा। कुछ फीचर की बात करूँ तो हालांकि इस व्हाट्स न्यू के अंदर इन्होंने कुछ यही कुछ मेंशन किया हुआ और एक Xiaomi cloud को लेकर यूज किया हुआ, मतलब Xiaomi cloud मैंने अभी एम आई अकाउंट लगा नहीं रखा, नहीं तो आपको मैं यूज़ करके दिखाता, मतलब इसको ज़्यादा यूजफुल फीचर नहीं है, तो इसके बारे में बाद में बात करेंगे, ठीक है। उतना ज़्यादा यूजफुल का फीचर नहीं है, फिलहाल के लिए एक फीचर ऐड हुआ है, तो आप देख लेना जो कि आपको व्हाट्स न्यू के अंदर देखने को मिलता है। और कुछ फीचर की बात करूँ तो और कुछ फीचर इसमें ज़्यादा कुछ आपको देखने को नहीं मिलता, हालांकि miui 12.5 के साथ हो सकता है आपको फुल काफ़ी सारे फीचर देखने को मिल जाए, 10-12 फीचर, हालांकि इसके साथ नहीं देखने को मिला। MIUI 12.5 I think एक से डेढ़ महीने में आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी मैं बात करूँ यहाँ पे देखते हैं, इसमें मैं एक बार इस प्रकार से करता हूँ, इस प्रकार से करता हूँ, तो इसके लेआउट भी आप देखते हैं थोड़े से राउंडेड कर दिए गए, पहले चौरस थे ना, अब यहाँ पर राउंडेड कर सकते हैं। अब इसको ड्रैग भी कर सकते हैं, चाहे से इधर से इधर, तो ये पता नहीं पहले था कि नहीं था, लेकिन ये मैंने सोचा हो सकता है अब नया आया हो, तो ये कि आपको ये भी फीचर देखने को मिल जाता है। और इस अपडेट की बग की बात करूं या पिछले प्रीवियस अपडेट, मतलब दोनों के अंदर ही था, अभी तक Xiaomi ने इसे फिक्स नहीं किया, वो miui 12.5 के साथ ही फिक्स होगा, miui 12 के जो भी अपडेट आएंगे उसके साथ फिक्स नहीं होगा। ये शुरू से ही चला रहा है सभी डिवाइसों में, इस डिवाइस में सभी डिवाइसों के अंदर। अब देखते हैं, इसको खोलता हूँ और इसको खोलता हूँ, ठीक है, इसको खोलता हूँ तो ये देखते हैं। अब ब्लर वाला तो मैंने इस प्रकार से कर रखा है, तो ठीक है, इस प्रकार से देखते हैं, ये मतलब एक लेयर के ऊपर दूसरा लेयर निकल जाता है। देखते हैं इस प्रकार से करता हूँ और दूसरा लेयर यहाँ पे निकल के आ जाता है, लेयर के ऊपर से लेयर। तो ये एक बग देखने को मिलता है जो कि miui 12.5 के साथ ही फिक्स होने वाला है। तो यही कुछ आपको फीचर देखने को मिलता है इस अपडेट के अंदर 12.0.4.0 update के अंदर, जो कि मैंने स्क्रीनशॉट ले के रखा हुआ है, देखते हैं इसका। तो ये कुछ फीचर देखने को मिलता है। बाकी miui 12.5 की सारी जानकारी आपको Telegram Channel पे देखने को मिल जाएगी। अगर आपको ये अपडेट नहीं मिला तो हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसकी डाउनलोड लिंक्स हम प्रोवाइड करा देंगे, आप अगर वहाँ पे मैसेज करते हो, ताकि अगर आपको करना है तो, नहीं तो 5-7 दिन में सभी को अपडेट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो धीरे धीरे करके Xiaomi रोल आउट कर रहा है। तो यही कुछ देखने को मिलता है MIUI 12.0.4.0 के अपडेट में। तो I hope आज वीडियो पसंद आई, पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए जिसके पास भी Redmi Note 10 डिवाइस है, ताकि उसको भी पता लगे इस फीचर के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, take care and good bye.